जो लोग लोग डिस्टेंस रिलेशन्शिप में होते हैं, सिर्फ वही ये एहसास समझते हैं। जब तक ये लोग एक दूसरे से दूर होते हैं, आपस में इनके खूब जगड़े होते हैं, लडाईया होती हैं, कई दफ़ा तो मिसंडिस्टेंडिंग भी हो जाती हैं, एक दूसरे को सुनाते रहते हैं कि वक्त नहीं है तुमारे पास, etc. लेकिन जब इनकी मुलकाते होती हैं, अपनी सारी शिकायते भूल जाते हैं, भूल जाते हैं किनाराज भी थे एक दूसरे से, मिटा देते हैं सारी गलत फैमिया जो भी होती हैं इनके धरमिया। और सिर्फ इतना ही नहीं, उन मलाकातों से पहले की रातें भी कितनी चंचल होती हैं, excitement hold नहीं होती, हर पल बस तड़ते रहते हैं मिलने के लिए, क्या पहनेंगे, कितने बजे निकलेंगे, सब plannings करके सोते हैं, मैं समझ सकता हूँ कि long distance में रहना सबके बस की बात नहीं होती, कुछ लोग शुरुवात में डरते हैं, तो कुछ धोका दे देते हैं इस distance का फाइदा उठाके, बहुत ज्यादा भरोसा, बहुत ज्यादा वफादारी, attitude commitment चाहिए होता है एक long distance relationship को निभाने के लिए, हसाँ थोड़ी है, दूर बैठके किसी को चाहना और चाहते रहना, भरोसा करना और करते रहना, इज़त करना और करते रहना, वफादारी साथ समंदर पार होकर भी निभाना, अगर आप भी एक ऐसे रिष्टे में हैं, तो अपने हमसुफर के साथ share करके, उन्हें इस बात क अहसाँ जरूर दिलना, कि आप उनके शुक्र गुजार हैं, आपकी जिन्दगी में रहने के लिए, इस खुबसूरत रिष्टे के लिए,